निगरानी विभाग की टीम ने बक्सर में गुरुवार को रेड की। तीस हजार रुपये रिश्वत लेते पंचायती राज विभाग के जूनियर इंजीनियर को हिरासत में ले लिया। जब यह खबर अपराह्न पाँच बजे के बाद गुरुवार को शहर में सामने आई तो मीडिया में तो खलबली मच गई। लोग भागे तो पता चला पूछताछ के लिए इन महोदय को औद्योगिक थाने में रखा गया है। जब वहाँ टीम पहुँची तो जीप में पीछे बैठे मिले। इनसे भी मीडिया के लोगों ने सवाल किए तो इनका कहना था, मैंने एक रुपये भी नहीं लिए। बहरहाल आपकी जानकारी के लिए हम बता दें, भोला प्रसाद पासवान राजपुर थाना क्षेत्र के जमौली के रहने वाले हैं। पंचायती राज विभाग में अनुबंध पर करार हैं। 2018 के बाद इनकी तैनाती नवानगर प्रखंड में थी। तीन चार पंचायतों का प्रभार देखते थे। हाल फिलहाल वे बक्सर ब्लॉक में स्थानांतरित हो गए थे, लेकिन नवानगर के ही नल जल के मामले में वे लेन देन कर रहे थे और निगरानी की टीम इनके पीछे लगी हुई थी। फिलहाल आप निगरानी के अधिकारी की बात सुन लीजिए।
ये है क्या मामला है?
एक कनीय अभियंता को रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया गया है विशेष निगरानी इकाई के द्वारा।
कि कितना घूस ले रहा था?
कितना घूस ले रहे थे?
टोटल 95,000 की बात थी जिसमें पहला किस्त तीस हजार रुपये ये ले रहा था कनीय अभियंता।
किस विभाग के अभियंता हैं?
ये पंचायती विभाग के अभियंता है।
क्या नाम पड़ेगा इनका?
Thank you thank you Bhola Bhola thank you.
इनका इनका क्या नाम पड़ेगा? भोला प्रसाद।
भोला पासवान शास्त्री, जैसा कि हमने आपको बताया, कुछ समय पहले नवानगर के तीन चार पंचायतों का काम देख रहे थे, बाबूगंज, इंग्लिश वगैरह आसपास के। वहाँ कई पंचायतों के एमबी अभी भी बुक नहीं है। उसी सिलसिले में पंचानवे हज़ार की लेन देन की बात हुई थी। पहली किस्त तीस हज़ार ले रहे थे, लेकिन निगरानी की टीम इनको यहाँ से उठाकर पटना ले गई। हालांकि मीडिया का यह धर्म और कर्म दोनों है, दोनों पक्ष की बातें रखनी चाहिए। कुछ पत्रकार जो औद्योगिक थाने तक पहुंचे थे, उन लोगों ने भोला पासवान शास्त्री से बात की। उन्होंने जो कहा उनका कथन भी आप यहाँ सुन लीजिए।
क्या नाम है आपका?
भोला पासवान शास्त्री।
परिचय?
भोला पासवान शास्त्री।
भोला पासवान कहाँ है कार्यरत आप?
पासवान शास्त्री। बक्सर बक्सर।
हैं? बक्सर।
कितना घूस ले रहे थे?
हम नहीं लिए थे कुछ।
कौन ले रहा था?
हम नहीं लिए थे नहीं लिए थे।
हैं? तो कैसे निगरानी वाले आपको ट्रैक कर लिए?
पता नहीं पता नहीं।
हैं? पता नहीं। किस विभाग में है?
पंचायती राज पंचायती राज।
हैं? पंचायती राज। नब्बे हजार घूस ले रहे थे ना?
नहीं एक पैसा भी नहीं।
हम्म, चलिए।
हालांकि इस तरह की कार्रवाई आए दिन निगरानी विभाग की टीम पूरे बिहार में करती है। अपने ज़िले में भी कई अधिकारी, अंचल अधिकारी, बड़े पदाधिकारी इस तरह के मामलों में पकड़े जा चुके हैं, लेकिन लोगों की आदत में सुधार अभी तक देखा नहीं गया है। मिलते हैं किसी अन्य खबर के साथ, तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।